हेलो दोस्तों, welcome back to power books. मैं नीलम आपके सामने एक नई hindi book summary लेके आई हूँ। उस बुक का नाम है your brain at work. इसके राइटर हैं David rock. दोस्तों, सक्सेस पाने के लिए आपको अपने ब्रेन का डायरेक्टर बनना होगा। इस book summary में आप जानेंगे अपनी मेंटल एनर्जी को कैसे मैनेज करना, अपने फोकस को कैसे बढ़ाना और डिस्ट्रैक्शन से कैसे बचना। तो आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट पॉइंट, आप पूरे दिन पूरी तरह से प्रोडक्टिव या फोकस्ड नहीं रह सकते, इसलिए आइडिया को लिखकर, मेंटल इमेज का यूज करके और आइडिया को प्रायोरिटी देकर आप अपने ब्रेन की एनर्जी बचाने में मदद कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट, बड़े प्रोजेक्ट को छोटे हिस्सों में बांटकर, काम को आसान बनाकर और प्लानिंग करके आप इस लिमिट से बाहर निकल सकते हैं। तीसरा पॉइंट, आप एक बार में सिर्फ एक काम पर ही फोकस कर सकते हैं। अगर आप कई कामों को एक साथ करने की कोशिश करते हैं तो आपकी प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है और आपकी एनर्जी भी जल्दी ख़त्म हो जाती है। इस प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको चीज़ों का प्रायोरिटी करना चाहिए और एक बार में सिर्फ एक काम पर ध्यान देना चाहिए। ब्रेन को एनर्जी बचाने में मदद करने के लिए आपको नई आदतें बनाने भी प्रैक्टिस करनी चाहिए। फोर्थ पॉइंट, ध्यान भटकाने वाली चीज़ें अंदर और बाहर दोनों तरह की होती हैं। आपको बाहरी डिस्ट्रैक्शन को हटा देना चाहिए और अंदर के थॉट्स को इग्नोर करना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप ईमेल चेक करने में, फ़ोन कॉल का आंसर देने में और बाकी के फालतू कामों में अपनी लिमिटेड एनर्जी बर्बाद कर देंगे। फिफ्थ पॉइंट, वीक परफॉर्मेंस देने के जोन तक पहुँचने के लिए आपको अपने ब्रेन को जगाना पड़ेगा, विजुलाइज करना पड़ेगा, किसी रिवॉर्ड के बारे में सोचना या वॉक करके जैसी एक्टिविटी से आप अपने अलर्ट रहने के लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं। छठवां पॉइंट, इनसाइट का मतलब होता है अपने प्रॉब्लम के लिए एक समझदारी वाला सॉल्यूशन ढूंढना। इम्पास का मतलब होता है ऐसा महसूस होना जैसे आपका ब्रेन ब्लॉक हो गया है और आप सोच नहीं पा रहे। इम्पास से बाहर निकलने के लिए आपको अपने ब्रेन को आराम देना होगा, खुद अलग करें और फिर शायद आपको सोचने के नए तरीके मिल जाएंगे। अपने ब्रेन को ज़्यादा असरदार बनाना सीखना मुश्किल होता है क्योंकि पुरानी आदतों को दूर करना मुश्किल होता है। नई आदतें बनाने के लिए आपको पुरानी आदतों पर ध्यान देना छोड़ना होगा। अपने ब्रेन को रिलैक्स कर दें और उसे दुनिया को एक नए नज़रिए से देखने दें। जब आप नए काम को करने के लिए अपना ध्यान उस पर लगाने की कोशिश करते हैं तो आप ब्रेन में नए सर्किट बनाते हैं। पुराने मेंटल रास्तों को बदलना आसान नहीं है, लेकिन मुश्किल ज़रूर है। इसके लिए फोकस, लगन और मेहनत की ज़रूरत होती है। इस समरी में दिए गए लेसन को अप्लाई करके आप ऐसा करने में ज़रूर सक्सेसफुल होंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।